Hello everyone, welcome back to my channel beauty and fashion vlog by Aisha. तो आज आपको टाइटल थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि न्यू ईयर की सबसे स्पेशल रेमेडी मैं शेयर करने लगी हूँ, इंस्टेंट ग्लो, जो कि आप इतने महंगे पार्लर्स में इतने पैसे खर्च करके एक ग्लो हासिल करते हैं। आज आपको सारा ग्लो आपके किचन में इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं उससे मिल जाएगा जस्ट इन 15 मिनट्स। 15 मिनट्स के लिए आपने इस फेस पैक को अप्लाई करना है और आपको एक ऐसा इंस्टेंट ग्लो मिलना है, ऐसी ग्लास स्किन मिलनी है आपको कि आपने मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताना है और आपने ये बार बार यूज़ करना है फेस पैक। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं इसकी रेमेडी की तरफ। रेमेडी में हमें चाहिए हाफ़ आलू और ये छिलके समेत लेना है। आलू के बहुत सारे फ़ायदे हैं, ये हमारी स्किन में से सारी डार्कनेस, स्मेल, गंदगी, पोर्स जो ओपन होते हैं उनको बंद कर देता है। बहुत फ़ायदे हैं आलू के। और फिर हमने लेना है हाफ़ टमाटो, फिर हमने लेना है एक लेमन और सारी चीज़ें हमने छिलके समेत लेनी है। अब हम इन सब इंग्रेडिएंट्स को ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह किसी भी मिक्सी में, तो कुछ इस तरह का हमारे पास फॉर्म रेडी होगा। अब हमने इस फॉर्म को अच्छी तरह छान लेना है क्योंकि जो इसकी जो मेन हमारा जो चीज़ है वो है इसका जूस, जो कि एक सिट्रस जूस होगा जिसमें हमें टोमेटो का भी जूस मिल रहा है, हमें आलू का भी जूस मिल रहा है और हमें लेमन के जूस भी मिल रहा है। अच्छा, इस मास्क में इतनी प्यारी खुशबू आ रही होती है एक लेमन की और इसके इतने फ़ायदे हैं हमारी स्किन पर। हमारी स्किन पे जो पोर्स ओपन है, स्किन ख़राब हो रही है, स्कार्स हो रहे हैं, दाने हो रहे हैं, इवन ये कि हमारे चेहरे पे रुएँ हो रहे होते हैं, तो आज इस Natural Bleach से आपको सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे आपकी स्किन के। तो आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हमने इसको लगाना कैसे है। तो अब इसको मैंने अच्छी तरह छन्नी की मदद से पीस ली, पहले पीसा था और फिर इसको छाना है और इसका नीचे सारा जूस निकल आया। आप मलमल का कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जूस आ गया है। अब हमने इसमें डालना है टू टेबलस्पून भरकर बेसन। घर में अवेलेबल होता है बेसन, हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है और इस पैक को थोड़ा थिक करने के लिए बेसन बहुत अच्छी चीज़ है। और फिर हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून टर्मरिक, हल्दी। हल्दी भी आपके किचन में अवेलेबल होती है। अब इस सारे पैक को आपने अच्छी तरह मिक्स करना है और अराउंड टू मिनट्स के लिए आपने इसको अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि हमें थिक सा फॉर्म मिल जाए और हमारी सारी इंग्रेडिएंट्स एक पैक की तरह हो जाए। और इस पैक से आपकी जो स्किन पे जो नेचुरल ग्लो आना है विद इन फिफ्टीन मिनट्स में, तो वो बहुत फ़ायदेमंद है। आप इस पैक को वीक में एक दफ़ा अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पर फॉर इंस्टेंट ग्लो। और अगर आपको बहुत ही इंस्टेंट ग्लो चाहिए, आपकी स्किन बहुत ख़राब है, तो आप वीक में टू टाइम्स इसको यूज़ कीजिए। अब हम चलते हैं इसको लगाने के प्रोसेस पर। तो मैं यहाँ पर अपने हाथ पे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। आपने अपने फेस पे अप्लाई करना है।
डाउन टू your hairs. आपके बाल जहाँ पर हैं उसको आपने डाउनवर्ड करके लगाना है, जैसे मैं लगा रही हूँ। और यहाँ पर इसको लगाने के बाद आपने इसको अच्छी तरह ड्राई होने देना है। मास्क को हम अच्छी तरह ड्राई होने देंगे। अभी भी थोड़ा सा लाइट सा है, अभी 15 मिनट्स नहीं हुए और अब ये ऑलमोस्ट ड्राई हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, मेरे हाथ पे भी नहीं लग रहा। अब हमने कॉटन लेनी है और इसमें कच्चे दूध या कोई भी पका दूध, कोई भी ठंडे दूध में कॉटन को डालना है और आपने इसको अपवर्ड डायरेक्शन में, आपके फेस के हेयर्स के मुताबिक आपने इसको अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करना है और इसको थोड़ा सा स्क्रब करते हुए हटाना है, थोड़ा सा थिक फॉर्म में हटाना है। इससे ये होगा कि आपके जो हल्के हल्के बाल होते हैं फेस पर, हाथ पर, वो सारे हट जाएंगे। तो इससे भी काफ़ी अच्छा इंस्टेंट ग्लो मिलता है। जिस तरह मैं रब रब करके उतार रही हूँ, आपने इसी तरह अपने फेस पे रब करके इसको अच्छी तरह उतारना है कॉटन की मदद से और फिर आपने इसको ठंडे पानी से वॉश करना है। ठंडे पानी से वॉश करने के ये फ़ायदे हैं कि जो हमारे इस टाइम जो हमने ब्लीच यूज़ की है उससे जो हमारा ग्लो होगा, वो जो हमारे पोर्स ओपन होंगे तो वो लॉक हो जाएंगे और ये हमारा इंस्टेंट ग्लो आप मेरे हाथ पे देख सकते हैं कि कितने अच्छा ग्लो आ रहा है। तो आप इस रेमेडी को मस्ट ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching and अल्लाह हाफिज़।